नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Gs Campus पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, लेखपाल भर्ती जो कि काफ़ी लंबे अरसे से इंतज़ार था सभी लोगों को, और वो इंतज़ार की घड़ियां अब ख़त्म हुई और वो विज्ञापन 1 जनवरी 2022 को आएगा और अठहत्तर सौ बयासी पदों के लिए ही होगा, जैसा कि आयोग ने यानी यूपी ट्रिपल एस सी ने पहले ही क्लियर किया था। यहाँ पर लोगों के अंदर कंफ्यूजन ये थी कि क्या PET के में कितने परसेंटाइल वाले लोग फॉर्म भरेंगे, कितने वाले नहीं भरेंगे, ये क्या होगा। तो यहाँ पर एक बात आपको बता दें कि इसमें जो भी लोग PET में फॉर्म भरे थे, यानी जो उन्होंने PET का एग्ज़ाम दिया, उनके नंबर कुछ भी हों, वो सभी लोगों को इस लेखपाल भर्ती में फॉर्म भरने का मौका मिलेगा। अब आप कहेंगे इतने लोग कैसे भर लेंगे, उसका जवाब ये है कि जैसे अभी आपने देखा होगा कि एक भर्ती इससे आगे चल रही है जो कि PET के बाद हो रही है, और वो है आपकी महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता की। तो महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता में आयोग ने कहीं पर भी नहीं कहा कि इतने परसेंट परसेंटाइल वाले ही फॉर्म भरेंगे, तो ठीक ये उसी तर्ज पर होगी, इसमें सभी लोग फॉर्म भरेंगे। इसकी फीस भी बहुत कम रखी जाएगी, शायद पच्चीस पच्चीस रुपये होगी पर हेड। और उसके बाद जब फॉर्म भरने के बाद फिर यूपी ट्रिपल एस सी ये तय करेगा कि किस परसेंटाइल वाले स्कोर वाले बंदे को लेखपाल मेंस के लिए एडमिट कार्ड जारी किया जाए, यानी फिर वो एक विज्ञप्ति जारी करके बता देंगे कि इतने परसेंटाइल वाले इसके लिए योग्य माने जाते हैं, यानी ये मेंस देंगे। तो फॉर्म सभी लोगों को भरने का मौका मिलेगा। फिर आयोग फॉर्म भरने के बाद ये तय करेगा कितने परसेंटाइल वालों को मौका मिले या कितने परसेंटाइल वालों को मौका ना मिले। तो ठीक इसी तरीके से कोई नई अपडेट होगी आपको बताएंगे। कल फॉर्म आपका बिल्कुल पूरी पूरी 99.9% उम्मीद है कल आपका नोटिफिकेशन आ जाएगा। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में। धन्यवाद।